Hello Dosto, आज के इस video में हम सीखने वाले हैं कि state bank of india का bank Account statement kaise nikala जाता है। दोस्तों, इस video में Account statement निकालने का मैं जो तरीका बताने वाला हूं उसकी मदद से आप एक दिन से लेकर तीन वर्ष तक का Account statement निकाल सकते हैं। इस video में मैं SBI के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर Account statement निकालने का तरीका बताने वाला हूं। इसके लिए आपको अपने yono SBI का Username और password की आवश्यकता होगी। इस जगह बताना चाहूंगा, आप yono SBI application की मदद से भी अपना bank Account statement देख सकते हैं, बट इसमें कुछ लिमिटेशंस होती है कि आप लास्ट सिक्स मंथ का ही statement देख सकते हैं। इसमें भी एक लिमिटेशन होती है कि आप मैक्सिमम 150 ट्रांजैक्शन ही देख सकते हैं। इसलिए मैं SBI के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ही Account statement निकालने का तरीका बता रहा हूं। यदि आप अपने yono SBI का Username और password भूल चुके हैं तब आप इस video को देख लें। इसमें मैंने बता रखा है कि yono SBI का Username कैसे पता किया जाता है और password को कैसे रिसेट किया जाता है। इस video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो इसकी मदद से आप अपना Username और password निकाल लें, उसके बाद आगे प्रोसीड करें। तो चलिए statement निकालना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने फोन के ब्राउजर में SBI के ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करें। इसके लिए आप अपने फोन के सर्च बॉक्स में SBI लिखकर सर्च पर क्लिक करें। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। तो इसमें आप SBI के ऑफिशियल वेबसाइट पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है। तो इस जगह पर्सनल बैंकिंग के नीचे लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। लॉगिन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है। तो इस जगह कंटिन्यू टू लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करते ही आप SBI के इंटरनेट बैंकिंग के लॉगिन पेज पर रिडायरेक्ट हो जाते हैं, जिसमें आपको Username, password और कैप्चा डालकर लॉगिन करने को कहा जाता है। यदि आपने SBI के इंटरनेट बैंकिंग में रजिस्टर नहीं कर रखा है बट आपने yono SBI में रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो इस जगह आप अपने yono SBI का Username और password डालकर भी लॉगिन कर सकते हैं। इस जगह एक इंटरेस्टिंग चीज बताना चाहूंगा, आपने yono SBI में रजिस्ट्रेशन के दौरान जो Username और password बनाया होगा उस Username और password की मदद से SBI की किसी भी मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन या वेबसाइट में लॉगिन कर सकते हैं। तो इस जगह आप अपने yono SBI का Username एंटर करें। उसके बाद इस जगह आप अपने yono SBI का लॉगिन password एंटर करें। उसके बाद नीचे इस जगह इस कैप्चा को एंटर करें। इस जगह तीनों डिटेल्स को फिल करने के बाद नीचे लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। लॉगिन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है, जिसमें ऊपर इस जगह bank अकाउंट होल्डर का नेम शो होता है और नीचे इस बॉक्स में ओटीपी एंटर करने को कहा जाता है। साथ ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी bank द्वारा भेज दी जाती है। तो इस जगह उस ओटीपी को एंटर करें। उसके बाद नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। सबमिट पर क्लिक करते ही आप SBI के इंटरनेट बैंकिंग के होम पेज पर रिडायरेक्ट हो जाते हैं। इस जगह नीचे आपके अकाउंट का कुछ डिटेल्स शो होता है। चूंकि हमें अपना Account statement निकालना है तो इसके लिए ऊपर की तरफ इस जगह थ्री लाइंस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होता है। तो इस जगह फर्स्ट ऑप्शन अर्थात my accounts and profile पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होता है। तो इस जगह नीचे Account statement वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। Account statement पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है, जिसमें सबसे पहले आपको bank अकाउंट सेलेक्ट करने को कहा जाता है। यदि आपने अपने ब्रांच में एक से अधिक अकाउंट ओपन करा रखा है तो इस जगह आपके सारे अकाउंट शो हो जाएंगे। तो इस जगह आप जिस अकाउंट का Account statement निकालना चाहते हैं उस अकाउंट को चूज करें। यदि आपने अपने ब्रांच में एक ही अकाउंट ओपन करा रखा है तो इस जगह एक ही अकाउंट शो करेगा। चूंकि इस जगह मैं सेविंग अकाउंट का statement निकालना चाहता हूं, इसलिए मैं सेविंग अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर रहा हूं। अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद पेज को थोड़ा स्क्रॉल करें। पेज स्क्रॉल करने के बाद आपको इस जगह statement का पीरियड चूज करने को कहा जाता है, अर्थात आप कितने दिनों का statement निकालना चाहते हैं। इस जगह आप डेट वाइज, मंथ वाइज या ईयर वाइज अपना statement निकाल सकते हैं। मैं इस जगह सारे ऑप्शंस को दिखा देता हूं। अगर आप डेट वाइज statement निकालना चाहते हैं तब इस जगह बाय डेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। उसके बाद आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस जगह आप इनिशियल और फाइनल डेट को चूज करें। उसके बाद सबसे नीचे इस जगह आपको कुछ ऑप्शंस दिए जाते हैं। यदि आप अपना Account statement online ही देखना चाहते हैं तब आप सिंपली व्यू पर क्लिक करके गो पर क्लिक कर सकते हैं। चूंकि मैं इस जगह bank Account statement को pdf में download करने वाला हूं, इसलिए इस जगह मैं pdf पर क्लिक कर रहा हूं। उसके बाद सबसे नीचे इस जगह गो वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। गो पर क्लिक करते ही pdf download होना शुरू हो जाता है। pdf download होने के बाद यह ऑटोमेटिक ओपन हो जाता है, जिसमें आपको डे वाइज आपका statement दिखा दिया जाता है। ठीक इसी प्रकार से मैं बैक कर रहा हूं। यदि आप इस जगह मंथ वाइज अपना statement देखना चाहते हैं तब बाय मंथ पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का ऑप्शंस देखने को मिलता है। तो सबसे पहले इस जगह ईयर को चूज करें। इस जगह आप पिछले तीन वर्ष के किसी भी महीने के Account statement को देख सकते हैं। तो सबसे पहले इस पर क्लिक करके ईयर को चूज करें। उसके बाद इस जगह आप जिस मंथ का statement देखना चाहते हैं उस मंथ को चूज करें। उसके बाद नीचे फॉर्मेट को सिलेक्ट करें। उसके बाद गो पर क्लिक करें। उसके बाद पुनः एक pdf download होता है और वह ऑटोमेटिक ओपन हो जाता है। तो इस जगह आप मंथ वाइज अपना statement देख सकते हैं। अगर आप लास्ट सिक्स मंथ का statement निकालना चाहते हैं तब आप सिंपली इस जगह लास्ट सिक्स मंथ को चूज करें। उसके बाद नीचे फॉर्मेट को चूज करें। उसके बाद नीचे गो पर क्लिक करें। उसके बाद पुनः एक pdf download होता है और वह ऑटोमेटिक ओपन हो जाता है। तो इस जगह आप मंथ वाइज अपना statement देख सकते हैं। और यदि आप ईयर वाइज statement निकालना चाहते हैं तब इस जगह फाइनेंशियल ईयर पर क्लिक करें। उसके बाद इस जगह आपको लास्ट का तीन वर्ष शो होता है। तो इस जगह आप जिस भी वर्ष का Account statement निकालना चाहते हैं उस वर्ष को सिलेक्ट करें। उसके बाद नीचे फॉर्मेट को चूज करें। उसके बाद नीचे गो पर क्लिक करें। उसके बाद पुनः आपका pdf download होकर ओपन हो जाता है। इसमें आपका statement ईयर वाइज शो होता है। तो इस जगह आप ध्यान रखें, सबसे पहले आप अकाउंट को चूज करें, उसके बाद आप statement पीरियड को चूज करें, उसके बाद आप जिस फॉर्मेट में निकालना चाहते हैं उस फॉर्मेट को चूज करें। उसके बाद सबसे नीचे इस जगह गो वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। गो पर क्लिक करते ही pdf download होना शुरू हो जाता है। pdf download होने के बाद यह ऑटोमेटिक ओपन हो जाता है। यदि आपका pdf download होने के बाद ओपन ना हो तो घबराने की बात नहीं है। मैं इस pdf का लोकेशन भी बता देता हूं कि यह pdf कहां पर सेव होती है। statement download होने के बाद आप चाहें तो इस जगह लॉग आउट कर सकते हैं। उसके बाद अपने फोन में फाइल मैनेजर या फाइल वाले एप्लीकेशन को ओपन करें। फाइल मैनेजर या फाइल एप्लीकेशन ओपन होते ही download वाले फोल्डर को ओपन करें। download वाला फोल्डर ओपन होते ही इस जगह आपके bank Account statement का pdf देखने को मिल जाएगा। तो इस जगह इस pdf को ओपन करें। यदि आपके फोन में एक से अधिक pdf रीडर एप्लीकेशन है तब आप अपने पसंद के pdf रीडर में इस pdf को ओपन कर सकते हैं। इस जगह मैं इस pdf को ड्राइव से ओपन कर रहा हूं। इस जगह आप अपना कंप्लीट Account statement देख सकते हैं या आप चाहे तो इस pdf का प्रिंट निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से आप state bank of india का Account statement download कर सकते हैं या देख सकते हैं। इस video में फिलहाल इतना ही। आपका कुछ और भी डाउट हो तो कमेंट जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दें।